हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों की जानकारी, रोगों की जानकारी एवं स्वास्थ्य देखभाल से जुड़े हर एक टॉपिक की जानकारी यहाँ पे देते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन aristozyme लिक्विड के बारे में। जी हाँ, ये जो aristozyme का सिरप है या लिक्विड जो भी कह लो, ये एक ऐसा सिरप होता है जो कि डॉक्टर आपको बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं और इसका बहुत ही बेहतरीन असर देखने को मिलता है। अगर आप इसे कंज्यूम करते हो तो आपके भूख को बढ़ाता है, पाचन शक्ति को अच्छा करता है, खाने को पचाने का काम करता है, वजन वगैरह को भी बढ़ाने में इस aristozyme syrup को लेने के लिए आप कह सकते हो, ले सकते हो, डॉक्टर देते भी हैं। तो आज हम जानेंगे इस aristozyme syrup के अंदर मेन कंपोजिशन कंटेंट क्या-क्या चीजें मिली हुई होंगी, इसका उपयोग कहाँ-कहाँ देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस सिरप के बारे में हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, aristozyme syrup के अंदर अगर हम मेन कंपोजिशन की बात कर लेना तो क्या मिला होगा, सिंपली बात करते हैं पेप्सिन और डायस्टेज, ये दोनों एंजाइम है एक तरीके से। पेप्सिन 10 mg मिला होगा और डायस्टेज 50 mg मिला होगा। इस aristozyme लिक्विड के अंदर, सिरप के अंदर बात करते हैं कि मैन्युफैक्चरर क्या है, अरिस्टो फार्मास्यूटिकल लिमिटेड इसको बनाते हैं। रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं और 200 ml का जो आपका सिरप का बॉटल होता है ना, लगभग एक सौ चौबीस पच्चीस रुपए के आसपास मिल जाती है। बात करेंगे इसके यूजेस की, तो जैसा कि मैं बताया, ये जो aristozyme का सिरप है ना, एक तरीके से आपके अपच की समस्या को ट्रीटमेंट देता है और आपका पेट से संबंधी जो अलग समस्या, जैसे अपच हुआ, इंडाइजेशन हुआ, उसमें पेट में अब अपच हुआ तो पेट में दर्द भी होगा, दर्द होगा तो बहुत ज़्यादा बर्निंग सेंसेशन, जलन भी हो जाएगा, जलन के साथ साथ भूख की कमी भी होगी, अपच की समस्या हो जाएगी और साथ ही साथ आपका पेट फूल सकता है, जी मचलाना, उल्टी जैसा महसूस होना। तो ये कुछ कॉमन ऐसी समस्याएँ हैं जो कि aristozyme दूर करता है और इसको दूर करने के लिए आप इस aristozyme syrup को पी सकते हो, तो इसीलिए इसको बनाया गया है। बात करेंगे मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम कैसे करता है, तो इसमें टोटल दो कंटेंट है, एक डायस्टेज है और एक पेप्सिन है, दोनों मिलके अलग-अलग अपना अपना रोल प्ले करते हैं। डायस्टेज क्या होता है, एक तरीके से डाइजेस्टेंट होता है और ये आपका कह सकते हो डाइजेस्टिव कैपेसिटी यानी पाचन शक्ति को बढ़ाने का काम करता है। साथ ही साथ जो आपका स्टार्च को सिंपल शुगर में यहाँ पे डाइजेशन करने के लिए जाना जाता है, एज वेल एज आपका कह सकते हो फैट्स हुआ, प्रोटीन हुआ या जो अदर सेलुलोज वगैरह हुए, उनको भी आपका इजीली तरीके से अब्जॉर्प्शन करवाने में कहीं ना कहीं डायस्टेज का बहुत ही अच्छा रोल होता है। तो उस प्रकार से ये डायस्टेज वर्क करेगा। पेप्सिन की बात कर लें, पेप्सिन भी एक तरीके से ऐसा एंजाइम है जो कि आपका प्रोटीन के ब्रेकडाउन में, जी हाँ, प्रोटीन के ब्रेकडाउन में बहुत ही अच्छा रोल प्ले करता है और आपका कह सकते हो फूड को सिंपलर फॉर्म में यहाँ पे कन्वर्ट करने के लिए ये पेप्सिन जाना जाता है और आपका जो प्रोटीन है, प्रोटीन के आसानी से डाइजेशन करवाने के लिए पेप्सिन जाना जाएगा। तो इस प्रकार से देख सकते हो जो डायस्टेज हुआ और पेप्सिन हुआ, दोनों मिल करके अपना अच्छा रोल प्ले किए और आपकी जो अपच से जुड़ी जितने भी समस्याएँ हैं, जितने भी सिम्टम हैं, उसको सिम्टम को दूर करने का काम कर दिए। क्लियर है?
फिर अगर हम बात करते हैं कि भैया कैसे यूज करना है, तो कोशिश कीजिए एक बार अपने डॉक्टर से सलाह ले लीजिए, क्योंकि डॉक्टर आपकी कंडीशन के हिसाब से आपको बताएंगे, तब लोगे तो ज़्यादा सही है। वैसे आपका एक से दो चम्मच पर डे दिन भर में दो बार तीन बार ले सकते हो, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। फिर बात करेंगे अगर प्रिकॉशन, क्या सावधानी रखनी है, तो इस्तेमाल करने से पहले इस सिरप के बॉटल को अच्छे से सेक जरूर करें, बच्चों की पहुंच से दूर रखें, अगर उन्हें पिलाना है तो खुद की देखरेख में पिलाएं। कूल प्लेस में, ड्राई प्लेस में, डायरेक्ट सनलाइट से दूर रखना चाहिए और इस्तेमाल करने से पहले इसके लेबल के डायरेक्शन को भी अच्छे से जरूर पढ़ना चाहिए। अगर बात करेंगे साइड इफेक्ट, तो जैसा कि मैंने बताया, इसे aristozyme जो लिक्विड होता है ना, सिरप होता है, इसमें एंजाइम होता है पेप्सिन डायस्टेज, जो कि आपके बॉडी के लिए, आपके पाचन शक्ति के लिए अच्छे होते हैं। इसका कोई भी साइड इफेक्ट रिपोर्ट नहीं किया जाता, तो आप बिना किसी झिझक के इसे ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी लेते वक्त इन सारी बातों का ध्यान जरूर रखना है। कैसे इस्तेमाल करना है ये भी बताया हमने, काम कैसे करता है ये भी बता दिया, कहाँ कहाँ यूज होता है, कितने की आती है, कौन बनाता है कि, और ये मतलब इस aristozyme syrup के बारे में हमने आपको संपूर्ण जानकारी दी। उम्मीद होगी इसकी जानकारी आपको समझ में आई होगी। इसी तरीके से ढेरों जो आपके प्रोडक्ट हैं उनकी जानकारी आपको हमारे चैनल पे बने हुए प्लेलिस्ट से मिल जाएगी। ढेर सारे प्लेलिस्ट को विजिट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक से सब्सक्राइब भी जरूर करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें। Thank you so much, all the very best.